हेलो दोस्तों, राधे राधे, हर हर महादेव। मैं मीनाक्षी एक बार फिर से आपके सामने अपने अगले वीडियो के साथ प्रेजेंट हुई हूँ। तो चलिए फटाफट से जान लेते हैं कि आज इस वीडियो में हम किस बारे में चर्चा करने वाले हैं। तो चर्चा तो आज के वीडियो में BABYHOOD PERIOD की ही होने वाली है, जिसमें हम बेबीज़ के बारे में और भी कुछ अच्छी जानकारी लेने वाले हैं। तो जैसा कि अगर आपने हमारे कुछ पिछले वीडियोस को देखा होगा तो आपको ज्ञात होगा कि आ, अपने आ, पिछले वीडियो में मैंने स्पीच डेवलपमेंट ऑफ बेबीज़ के बारे में बात की थी कि उनकी स्पीच डेवलपमेंट कैसे होती है, किस तरीके से होती है, वो सब बारे में हमने चर्चा की थी। तो इस वीडियो में कुछ उसी से रिलेटेड हम बात करने वाले हैं। तो वो स्पीच डेवलपमेंट के लिए कुछ टास्क की आवश्यकता होती है जिसको कि बच्चे करते हैं, प्रैक्टिस में लाते हैं और जिस जिसके थ्रू उनको वो बोलना सीखते हैं। तो there are task in learning to speak. तो बोलने के लिए कुछ टास्क हैं जो उनको परफॉर्म करने होते हैं, प्रैक्टिस करने होते हैं। तो आज वो कि, किस तरह किस तरह के टास्क वो हैं, आज इस वीडियो में हम उस बारे में चर्चा करेंगे। तो मैं आशा करती हूँ कि आप वीडियो में अंत तक ज़रूर बने रहेंगे और इस जानकारी का लाभ उठाएंगे। और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर दे दीजिएगा। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। तो अगर हम देखें तो learning to speak involves three unrelated and difficult task. जो learning बोलने के लिए जो learning होती है वो तीन अनरिलेटेड और डिफ़िकल्ट टास्क उसमें इन्वॉल्व होते हैं। तो चलिए सबसे पहले तो जान लेते हैं कि ये तीन टास्क कौन-कौन से होते हैं। वो है पहला pronunciation, दूसरा वोकैबुलरी बिल्डिंग एंड तीसरा सेंटेंसेस। तो चलिए वन ऑन वन हम इन टास्क के बारे में और अच्छे से जानते हैं। तो सबसे पहले बात अगर हम करते हैं pronunciation, तो जब हम बोलने चलते हैं, जब हम कोई भी तरह का आ, आ, अपने चाहे सेंटेंस के थ्रू चाहे किसी के थ्रू हम जब आ, कोई चीज़ को कम्युनिकेट करते हैं, स्पीक करते हैं, तो उसमें pronunciation का बहुत बड़ा हाथ होता है, जिससे कि वो एक मीनिंगफुल इंफॉर्मेशन या तो हम दे पाते हैं और अगला ले पाता है। तो it is a very important task in learning to speak. तो the baby learns to pronounce words partly by trial and error but mainly by imitating और एडल्ट स्पीच। तो अगर हम pronunciation के समय देखें कि जो बेबी होता है वो ट्रायल एंड एरर के बेसिस पे कुछ वर्ड्स बोलता है, सीखता है और ख़ास करके वो अपने एडल्ट को इमिटेट करके वो स्पीच को बोलने की, प्रोनाउंस करने की कोशिश करता है। Consonants and consonant blends are more difficult for babies to pronounce than vowels and diphthongs.
वॉवेल्स और डिफ्थोंग्स की अपेक्षा अगर हम देखें तो कंसोनेंट और कंसोनेंट ब्लेंड्स को बोलने में बच्चे को ज़्यादा कठिनाई होती है। Much of the baby's speech is incomprehensible up to the age of 18 months. और कभी-कभी कुछ बच्चों की तो 18 महीने तक की एज तक, आ, उनकी जो स्पीच होती है इनकम्प्रहेंसिबल होती है, कि मतलब लोग नहीं समझ पाते हैं, कंप्रहेंड नहीं कर पाते हैं कि उस, वो क्या बोलना चाह रहा है, कहना चाह रहा है। After which there is gradual but marked improvement, but धीरे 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 उसमें धीरे ही धीरे से ही बट मार्क्ड इम्प्रूवमेंट देखने को मिलता है, जैसे जैसे उनकी उसकी उम्र बढ़ती है। Now next come vocabulary building. Buildings a vocabulary by associating meaning with words that can be used to communicate meanings to others. ठीक है, तो वोकैबुलरी का बिल्डअप होना इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। उसी के थ्रू हम दूसरों को कुछ भी कम्युनिकेट कर पाएंगे। स्पीच डेवलपमेंट तभी अच्छे से हो पाएगी, हम बोलना सीख पाएंगे विद मीनिंगफुल वोकैब्स के साथ। Babies learn the names of people and objects first. बच्चे जो होते हैं लोगों के नाम या चीज़ों के नाम को सबसे पहले लर्न करते हैं बोलना उस वर्ड्स को। And then verb such as give and take. उसके बाद वर्ब पे आते हैं, जैसे कि कुछ वर्ड, जैसे हम वर्ब के वर्ड्स कह सकते हैं give and take. Just before BABYHOOD ends, जैसे ही BABYHOOD एंड होने को होता है तब तक उनके अंदर ये एबिलिटी आने लगती है। They learn a few adjectives such as nice and naughty. अगर हम एग्जाम्पल के रूप में देखें, जैसे कुछ एडजेक्टिव्स नाइस हुआ, नाइट नॉटी हो गया, ये सब वो फ्यू, ऐसे फ्यू वर्ड्स ही उनको अ, अभी वो बोल पाते हैं। As well as a few adverbs, साथ ही साथ एडवर्ब्स भी उनको अभी कम समझ में आते हैं। Prepositions, conjunctions and pronouns are generally not learned until early childhood. अगर देखा जाए तो कंजंक्शन हुआ, प्रोनाउंस हुआ, प्रपोजिशंस हुआ, तो ये अगर देखा जाए तो अर्ली चाइल्डहुड ईयर तक में आते आते तक भी उनकी अभी डेवलप, डेवलप नहीं हुई रहती है, वो वोकेबलरी उनकी डेवलप नहीं हुई रहती है। वोकेबलरी इंक्रीजेज विद एज, जैसे जैसे एज बढ़ती है वैसे वैसे उनकी वोकेबलरी, अ, बढ़ती है और वो, अ, और अच्छे से वोकैब बिल्डिंग कर सकते हैं। Now come sentences. Combining words into sentences that are understandable to others. अब सेंटेंसेस में यहाँ क्या होता है learning की, जब हम वर्ड्स को कंबाइन करते हैं और एक मीनिंगफुल, अ, सेंटेंस के रूप में उसको प्रेजेंट करते हैं जो कि दूसरों के द्वारा अंडरस्टैंडेबल हो। तो, अ, चलिए उसके बारे में देखते हैं कि बेबी का कैसा, टास्क इसमें होता है उस चीज़ों को लर्न करने में और डेवलप होने में। The baby's first sentences which appear between 12 and 18 months, सबसे पहला सेंटेंस जब वो बच्चा लगभग एक साल का 12 मंथ से लेके डेढ़ साल तक का होता है, उस बीच में वो आ, उसका होता है। Generally consist of one word accompanied by the gesture. देखा जाए तो उस सेंटेंस में लगभग एक ही वर्ड होता है और वो वर्ड कंबाइंड विद जेस्चर के साथ वो अपने सेंटेंस को पूरा करता है। Gradually more words creep into the sentences, धीरे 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 स्लोली स्लोली उसके सेंटेंस में एज के साथ साथ वर्ड्स जो हैं और uh, उसके सेंटेंस में आने लगते हैं, मोर वर्ड्स आने लगते हैं। But gestures predominate until well into childhood, childhood तक, बट जेस्चर्स का उसमें हमेशा एक कॉम्बिनेशन बना रहता है और वो अर्ली चाइल्डहुड तक बना रहता है। बच्चा जो होता है वो अपने सेंटेंस में जेस्चर के साथ उस सेंटेंस को बोलता है। तो ये इस तरह के टास्क जो होते हैं वो मतलब स्पी, स्पीच को लर्न करने के लिए या स्पीकिंग स्किल को डेवलप करने के लिए ये तीन टास्क को समझना, जानना, लर्न करना बच्चे के लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो जाता है। These task involve not only control over the vocal mechanism but also the ability to comprehend meanings and to associate them with words which act as symbols for meanings. तो <coughs> ये सारी चीज़ें हुई टास्क के बारे में कि बच्चा कैसे धीरे धीरे बोलना शुरू करता है, स्पीकिंग स्किल उसकी कैसे डेवलप होती है। तो ये तीन टास्क बहुत ही इंपॉर्टेंट टास्क हैं। तो मैं आशा करती हूँ कि आपको ये जानकारी काफ़ी पसंद आई होगी, समझ में आई होगी, रोचक लगी होगी और पसंद आई है तो प्लीज़ एक लाइक तो ज़रूर बनता है। और एक बार फिर से मैं पूछ लेती हूँ, अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब करिए, जिससे मेरी आगे आने वाले वीडियो का आप फ़ायदा उठा सकें। मैं आगे और भी रोचक चीज़ें, रोचक इन्फॉर्मेशंस लेके आने वाली हूँ। तब तक अब इस वीडियो में मैं अपने इस वीडियो को एंड करती हूँ और आपसे फिर मिलूँगी अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अपना ध्यान रखिए, ख्याल रखिए। Take care, bye bye.